तो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करूंगा Yes Bank के रिक्रूटमेंट के बारे में। बहुत सारी वैकेंसी आई हुई है अलग-अलग पोस्ट के लिए, जैसे कि relationship manager, credit manager, sales manager और डिफरेंट लोकेशन के लिए है। उसके साथ में मैं आपको बताऊंगा कि आप डायरेक्टली कैसे अप्लाई कर सकते हैं Yes Bank में job के लिए, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल में वो सारी बातें बताऊंगा कि आप डायरेक्टली कैसे अप्लाई कर सकते हैं और अभी जो करंट openings है, ठीक है, जो करंट वैकेंसीज आई हुई है उसके बारे में भी मैं इस वीडियो में डिटेल में बात करूंगा और उसके job प्रोफाइल के बारे में भी। तो आप अगर Yes Bank में अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना और उसके बाद अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, बट पहले वीडियो को पूरा देख लेना, उसके बाद अगर कोई डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन मतलब कमेंट करके पूछ सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको Yes Bank के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। आप चाहे तो गूगल में लिख सकते हो Yes Bank career और उसके करियर वाले पेज पे आप चले जाओगे, ठीक है। या फिर मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस लिंक के थ्रू आप डायरेक्टली भी उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हो। तो इस तरीके से कुछ आपको ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि to find out more about the current opportunities at Yes Bank click here. तो जैसे ही आप क्लिक here पे क्लिक करते हो तो उसके बाद आपको कुछ इस तरह से पेज ओपन होता है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि साफ-साफ लिखा हुआ है करंट openings. तो जो करंट openings है उसके अंडर में 490 रिजल्ट्स हैं, मतलब कि अप्रोक्सीमेटली 500 जो है आपको अलग-अलग पोस्ट के लिए जो है यहाँ पर वैकेंसी अवेलेबल है। तो सबसे पहली वैकेंसी जो है यहाँ पर वो रिलेशनशिप मैनेजर यस प्रीमिया की है, ठीक है, जो कि आज ही पोस्टेड हुई है 18 मई 2022 को। और ये जो डिपार्टमेंट है इसका, ये रिलेशनशिप मैनेजमेंट का है यस प्रीमिया, और जो लोकेशन है इसका वो फरीदाबाद हरियाणा के लिए है, ठीक है। तो अगर आप अप्लाई करोगे तो इस लोकेशन में आपका मतलब आपकी job होगी। उसके नीचे आप देखो सेल्स मैनेजर है, क्रेडिट मैनेजर है। उसी तरीके से आप जब स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते जाओगे तो आपको बहुत सारी वैकेंसीज यहाँ पे मिल जाएगी। अब आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको उसके job प्रोफाइल को मतलब रीड करना है ताकि आप उसके लिए एलिजिबल हो या नहीं हो ये भी आपको देखना है। तो अब उसके job प्रोफाइल के बारे में आप कैसे पता कर सकते हो कि जैसे मुझे पता करना है कि रिलेशनशिप मैनेजर के लिए जो है उसका फुल मतलब job का डिस्क्रिप्शन क्या है और क्या एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है, ठीक है। तो उसके लिए आपको रिलेशनशिप मैनेजर जो यहाँ पे लिखा हुआ है आपको दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर सबसे टॉप पे सारा कुछ लिखा हुआ आ जाता है कि मतलब किस डिपार्टमेंट के लिए है ये और ये job पोस्टेड कब हुई है और उसके बाद एक्सपीरियंस कितना मांगा जा रहा है। तो यहाँ पर रिलेशनशिप मैनेजर यस प्रीमिया के लिए जो है मिनिमम टू मैक्सिमम सिक्स, मतलब 2 से 6 साल के बिटवीन का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है। मतलब मिनिमम आपके पास 2 इयर्स का जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसके बाद जब आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हो तो की रिस्पॉन्सिबिलिटीज उसकी लिखी हुई होती है, ठीक है। उसके बाद और भी जो कुछ भी इस प्रोफाइल के अंडर में वर्क होता है, मतलब कि इस पोस्ट के अंडर में जो भी वर्क होता है वो सारी बातें जो है आपको लिखी हुई है। Self management responsibility, risk control, compliance, knowledge and experience, ये सारी चीज़ें लिखी हुई है। तो बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए और उसके साथ साथ में मिनिमम एक्सपीरियंस भी आपके पास होना चाहिए, ये यहाँ पर लिखा हुआ है सारा कुछ, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर जो है सारा कुछ रीड करने के बाद अगर आप एलिजिबल हो तो अप्लाई फॉर दिस job यहाँ पर आपको दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो आगे का प्रोसेस है वो करके आपको सबमिट करना है, ठीक है। तो उसके बाद जो है आपको उस साइड से कॉल आता है। लेकिन अगर आप मान लो यहाँ पर जितनी भी जॉब पोस्टेड है आप उसके अकॉर्डिंगली आप उसके लिए एलिजिबल नहीं हो, आप एक एक करके ओपन करके देखोगे, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद अगर आप एलिजिबल नहीं हो तो आपको दूसरा तरीका मैं बता रहा हूँ, आपको ऊपर में देख सकते हो कि करंट ओपनिंग्स के नीचे जो लिखा हुआ है एक लाइन में कि thanks for checking out our jobs openings. If you don't see any open position, please submit your resume and we will get back to you if there are any suitable openings that match your profile. Apply here. तो अप्लाई here पे आपको जो है क्लिक कर देना है, ठीक है। तो अप्लाई here पे आपको क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक छोटा सा अपना मतलब रजिस्टर कर लेना है, अपना डिटेल्स यहाँ पर आपको लिख करके फिलअप कर लेना है। अगर आपको ऑलरेडी इस पे अकाउंट बना हुआ है तो ठीक है, नहीं तो आपको साइन अप मतलब कि आपको साइन अप कर लेना है। उसके बाद जो भी आपका नेम है, ईमेल आईडी है, वो सारा चीज़ फिलअप कर करके आपको मतलब इसमें अकाउंट बना लेना है। उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हो, तो आपका अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि आपको उस साइट से कॉल आने में थोड़ा टाइम लग सकता है, ठीक है, क्योंकि वहां पर साफ-साफ लिखा गया है कि आपका मतलब आप जिस पोस्ट के लिए ढूंढ रहे हो, मतलब कि आपके रिज्यूमे में जो भी आपका एजुकेशनल डिटेल्स होगा उसके अकॉर्डिंगली जो पोस्ट मैच करेगी उसके लिए आपको उस साइट से जो है कॉल आ जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है। उसके साथ मैं बता दूं आपको कि आपको अगर किसी पर्टिकुलर लोकेशन के लिए जॉब मतलब ढूंढ रहे हैं और आपको करंट ओपनिंग में वो ढूंढना है कि वो है या फिर नहीं है अवेलेबल, तो आप किसी पर्टिकुलर लोकेशन के लिए, किसी पर्टिकुलर प्रोफाइल के लिए जो है जॉब अपने लिए ढूंढ सकते हैं। तो वो भी आप कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बता दूं। आपको यहाँ टॉप पे दिख रहा होगा लिखा हुआ, ठीक है, कि जॉब प्रोफाइल जो है, ठीक है, मतलब इंटर जॉब टाइटल, उसके बाद select department, select location, select experience and select employment type, ठीक है। तो आप जॉब टाइटल पे जब आप क्लिक करते हो तो कुछ भी, जैसे कि आप रिलेशनशिप मैनेजर आप यहाँ पर लिख सकते हो। उसके बाद सेलेक्ट डिपार्टमेंट में आपको डिपार्टमेंट चूज करना है कि किस डिपार्टमेंट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो। जैसे कि बहुत सारा डिपार्टमेंट यहाँ पर है, कॉर्पोरेट बैंकिंग है, सेल्स मैनेजमेंट है, उसके बाद फील्ड कलेक्शन है, कॉर्पोरेट सर्विस है, एजुकेशन लोन है। तो, तो अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के लिए जो है आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो आपका लोकेशन है, किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन के लिए आप ढूंढ, मान लो आपको दिल्ली में चाहिए या फिर मुंबई में चाहिए या फिर बेंगलोर में चाहिए या फिर किसी भी कोई एक पर्टिकुलर लोकेशन या आपका जो होम टाउन है वहाँ आपको चेक करना है कि आपके होम टाउन में अवेलेबल है या नहीं है। तो यहाँ पर आप मतलब जो लोकेशन है उस पर आप लिख करके वो अपने सिटी का नाम आप सर्च कर सकते हो। अगर करंट ओपनिंग होगी आपके सिटी में तो फिर ठीक है, नहीं तो जो फिर मैंने आपको बताया कि आप अपना रिज्यूमे अपलोड करना, उसके बाद आपके रिज्यूमे के अकॉर्डिंगली जो सुटेबल होगा आपका मतलब जॉब के लिए, जिस प्रोफाइल के लिए, आपको उस साइट से ईमेल आ जाएगा। और अपनी ईमेल आईडी आप वैसे ही फिलअप करें जो कि आप रेगुलर ओपन करते हैं और देखते हैं दिन में कई बार, ठीक है। ऐसा बहुत बारी होता है कि बहुत सारे कैंडिडेट्स अप्लाई कर देते हैं और वो ईमेल आईडी का पासवर्ड भूल जाते हैं। बहुत लोग ऐसे होते हैं जो अपना ईमेल चेक ही नहीं करते, दो दिन तीन दिन में चेक करते हैं, तो जो डेट दी गई होती है वो पास हो जाती है, तो फिर वहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आप Yes Bank में अप्लाई करना चाहते हैं तो ये दो तरीके से कर सकते हैं। एक जो करंट ओपनिंग्स आई हुई है वो अगर आपके मतलब आपको नहीं मिलता है, जो करंट ओपनिंग्स में जो भी पोस्ट है आप एलिजिबल नहीं है, सुटेबल नहीं है आपके लिए, तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं अपना रिज्यूमे अपलोड करके। तो ये दो तरीके से जो है आप Yes Bank में डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद फिर अगर आप क्रैक कर लेते हो तो फिर आपकी जॉब हो जाती है, ठीक है। तो ये था Yes Bank के रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग। उसके बाद अगर आपको और भी कई बैंकों में अभी वैकेंसी चल रही है, ठीक है, मतलब ओपनिंग्स है, आप अप्लाई कर सकते हो जॉब के लिए। उसके लिए आपको मेरे चैनल के वीडियो सेक्शन पे जाना होगा। मैंने अभी रिसेंटली बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, आप देख सकते हो कि कैसे आप डायरेक्टली भी अप्लाई कर सकते हो और जो करंट ओपनिंग्स है वहाँ पर भी अगर आपके अकॉर्डिंगली पोस्ट है, आप एलिजिबल हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो अब आपका कोई क्वेश्चन होगा अगर तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं रिप्लाई कर दूंगा। एंड अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मेरी आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे आप विजिट करना, वहाँ पर मैंने अलग-अलग फोल्डर्स बनाए हुए हैं। तो आप अगर बैंकिंग सेक्टर में इंटरेस्टेड रखते हो, ठीक है, इंटरेस्टेड हो तो बहुत सारे वीडियोज़ है बैंकिंग से रिलेटेड, आप देख सकते हो। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.